आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, the question is uh, IUPAC name of CH3, CH2, uh, CH, NH2, uh, CH, uh, CH3, uh, फिर यहाँ पर आपका CH3 is. So इसका हमें IUPAC name बताना है क्या होगा, ठीक। सो, ये जो आपको कंपाउंड दिया गया है इसमें IUPAC name कैसे लिखेंगे? सबसे पहले तो आप देखेंगे कोई फंक्शनल ग्रुप है तो हमें देखने में मिल रहा है कि फंक्शनल ग्रुप जो है वो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है ये आपका अमीन है, तो यहाँ पे आपका IUPAC name जो है मतलब लिखने के लिए हम क्या करेंगे, ये फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ अमीन। सो, अब यहाँ पर देखेंगे कि इस अमीन को कंसीडर करते हुए, मतलब फंक्शनल ग्रुप को कंसीडर करते हुए पेरेंट चेन चूज करेंगे। तो पेरेंट चेन जो है वो आपकी पाँच कार्बन की चूज कर ली हमने यहाँ से यहाँ तक, और उसमें जो अब बचे हुए जो भी कार्बन की चेन आएगी वो सारे सब्स्टिट्यूएंट में हो जाएंगे। तो हम नंबरिंग यहाँ से कर रहे हैं वन टू थ्री फोर और फाइव। यहाँ से क्योंकि क्योंकि जो आपका बचा हुआ सब्स्टिट्यूएंट था वो आपका सी एच थ्री था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे ये जो है पेरेंट चेन में चली गई और जो है अब यहाँ से क्या है कि आपका फंक्शनल ग्रुप भी आपका ऐसी नंबरिंग करनी चाहिए जहाँ से फंक्शनल ग्रुप भी पास में हो और सब्स्टिट्यूएंट भी पास में। तो सब्स्टिट्यूएंट जो है वो आपका सेकंड पोजीशन पे आ रहा था, इसलिए यहाँ से आपकी नंबरिंग जो है वैलिड हो गई। और इसका जो नाम लिखा जाएगा वो क्या लिखा जाएगा, तो टू पोजीशन पर आपका मिथाइल ग्रुप है, तो टू मेथिल, और क्या हो जाएगा आपका पांच कार्बन का है तो पांच कार्बन के लिए पेंटेन, ठीक है, और थर्ड पोजीशन पे आपका अमीन लगा हुआ है तो three two methyl pentane three amine, ठीक है। सो इसका जो है IUPAC name हो जाएगा, ठीक है, two methyl pentane three amine. Two methyl pentane three amine जो है वो ऑप्शन नंबर बी में है, सो बी इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।